Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। पिछले वीडियो में मैंने आप लोग को बताया था कि Alphanumeric और Miscellaneous series के किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, कितने मार्क्स तक ये पूछे जाते हैं और कुछ क्वेश्चन हमने डिस्कस किए थे। आज मैं आप लोग को Alphabetical series का कुछ क्वेश्चन डिस्कस करवाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ पुरानी वीडियो को जाकर देखिए, उसके बाद हम इसे पढ़ेंगे। चलिए पढ़ते हैं हम। सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा आप लोग के सामने। ये सीरीज दी हुई है, जैसे कि मैंने बोला X Y Z, X Y Z, X Y Z, ये तीन पार्ट में मैंने इसे बांट दिया। अब मैं बोलूँगी कि मुझे इससे सीरीज़ बनानी है तो मैं कैसे करूँगी, मैंने एक्स वाई जेड सीरीज़ बनानी है, इधर से मैंने एक्स को हटा दिया, इधर से मैंने वाई को हटा दिया, इधर से मैंने जेड को हटा दिया, इनकी जगह मैंने एक एक ब्लैंक कर दिया, तो ये मेरी एक सीरीज़ बन गई। अब मैं कहूँगी कि भाई मुझे इस सीरीज़ का पता लगाना है कि कैसे कैसे हुआ है। मैंने देखा ये एक्स वाई एक साथ है, जेड एक्स एक साथ है, जेड के बाद एक्स है, एक्स के बाद वाई है, जेड के बाद एक्स है, एक्स के बाद वाई है, ठीक। Z X Y, Z X Y, Y Z एक साथ है, वाई जेड एक साथ है तो वाई जेड एक साथ है, एक्स वाई एक साथ है, एक्स वाई एक साथ है तो एक्स वाई एक साथ है। इस तरीके से मुझे मेरा सीरीज़ मिल गया इसका, ठीक है। तो वैसे ही इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे और पता लगाने की कोशिश करेंगे कि ये क्वेश्चन किस तरीके से बन सकता है, हमें इसमें किस टाइप का पेयर मिलेगा। तो चलिए देखते हैं। Dash B B dash A B dash A A dash B A dash B B A, ठीक है। इस तरीके से हमें एक सीरीज मिल गई। अब हम देखते हैं कि हम इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं। मैंने देखा दो बी एक साथ है, यहाँ पे ए बी एक साथ है, यहाँ पे ए ए एक साथ है, यहाँ पे फिर बी ए एक साथ है, पर यहाँ पे बी बी ए है, मतलब बी बी ए मुझे मिल रहा है। तो मैं क्या करूँगी, बी बी ए मुझे मिला और, और कहाँ मिल सकता है मुझे, बी बी ए तो मुझे मिल गया, एक यहाँ पे बी है तो बी बी ए फिर मुझे मिल गया, फिर यहाँ पे एक बी है, इधर तो बी आ नहीं सकता तो मैं इधर बी ले लूँगी, तो फिर बी बी ए मिल गया और इधर भी B B A, B B A मिला मुझे। और यहाँ पे मैं जब देखूँगी ये बी बी ए का मिल गया मुझे, फिर ये बी बी ए का मिल गया मुझे, फिर ये बी बी ए का मिल गया मुझे। अब मैं क्या करूँगी, ये बी बी ए बीच में क्या है, ए है, ए है, तो मैं यहाँ पे ए ए ए ए लिख दूँगी। तो मुझे क्या क्या मिला इसमें, dash double B dash A B A पे dash double B dash A B A B dash A A dash B A dash B B A, ये मेरी सीरीज थी। मैंने लिखा, हमें मिला था B B A B B A B B A B B A. अब मैंने लिखा बी बी ए है, उसके बाद वापस से ए है, फिर बी बी ए है, वापस से ए है, तो B B A A B B A A, फिर ये बी बी ए ए। अब मैं क्या देख सकती हूँ, A double B A, A double B A, A double B A, तो ये भी ए डबल बी ए, ठीक है। तो मुझे क्या क्या मिल रहा है इसमें, एक ए मिला मुझे, फिर ए मिला मुझे, फिर बी मिला मुझे, फिर बी मिला मुझे, फिर ए मिला मुझे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए ए डबल बी ए। मुझे मेरा आंसर पेयर नहीं होगा कि मैंने ए डबल बी ए का पेयर मिला तो ये आंसर है, ऐसा नहीं है। हमारे जो ब्लैंक में आएगा उस ब्लैंक वाले लेटर को ही हम लिखेंगे और वही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। आई होप सो कि आप लोग को समझ आ रहा होगा। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हमने सीरीज दी हुई है यहाँ पे X Y dash Z dash X X Y X dash P X dash Y X Z P X Z, sorry P X dash Y X Z P X, ठीक है। अब मुझे इसमें कितने सारे दिख रहे हैं, एक्स वाई, उसके बाद डैश है, ठीक है भाई, फिर जेड है, उसके बाद फिर डैश है, फिर एक्स है, फिर एक्स वाई, फिर एक्स है, फिर डैश है, फिर पी एक्स, फिर डैश, फिर Y X Z P X, फिर डैश, फिर Y X Z P X. ये मुझे दिख रहा है Y X Z P X, ये लास्ट में दिख रहा है, मतलब इतने तो लाइन से होंगे ही होंगे, Y X Z P X. तो ठीक है, मैं इसको कंप्लीट करने की कोशिश करती हूँ। जैसे यहाँ पे भी दिया है Y X Z P X, ठीक है, वाई वाई से लेना है मुझे Y X Z P X, ये मिल गया मुझे। फिर एक दिया हुआ है एक्स, उसका भी हमें कुछ नहीं पता, तो फिर वाई एक्स से फिर मैं एक पेयर बना लूँगी। ये तो मेरा बन गया Y X Z P X, ये बन गया Y X Z P X, ये बन गया Y X Z P X. यहाँ पे भी मैं वही बना लूँगी Y X Z P X. अब बचा क्या मेरा, एक्स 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 और एक्स, ठीक है। तो क्या मिल रहा है मुझे, X Y X Z P X, X Y X Z P X का मुझे पेयर मिल रहा है। X Y X Z P X, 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 ठीक। मुझे पेयर मिला X Y X Z P X का। तो अब मैं सीरीज़ में देखती हूँ कि आंसर हमारा क्या होगा जब हम X Y X Z P X लिखेंगे तो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था X Y Z dash X Y dash Z dash X X Y X dash P X dash Y X Z P X dash Y X Z P X. तो अब मेरा आंसर क्या होगा? मेरा answer X Y X Z P X नहीं होगा। मेरा आंसर क्या होगा? यहाँ पे क्या लिखा मैंने, X Y X Z P X, ठीक, X X Y X Z P X, X Y X Z P X, ठीक। फिर यहाँ पे आ गया X Y X Z P X, फिर यहाँ पे आ गया X Y X Z P X. मुझे ब्लैंक में क्या मिल रहा है? ये तो हमारा पेयर था, हमें ये नहीं लेना है, हमें क्या लेना है, एक्स आया पहले ब्लैंक में, दूसरे ब्लैंक में आया पी, तीसरे ब्लैंक में आया जेड, चौथे ब्लैंक में आया एक्स, पांचवें ब्लैंक में आया एक्स। मुझे आंसर क्या मिला, X P Z X X. तो जहाँ पे भी हमारे ऑप्शन में X P Z X X लिखा रहा वही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये समझ आ गया। इस तरीके की सीरीज़ आती है एक तरीके से, वो भी एक मार्क्स की आएगी। इस तरीके की अगर आएगी तो अब आप लोगों से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम चलते हैं एक और टाइप की सीरीज़ में, अल्फ़ाबेटिकल में, जो हमसे एग्जाम में पूछ ली जाती है, वो भी वन मार्क्स की आती है, ठीक है। तो तीसरा क्वेश्चन आप लोग के सामने ये रहा, P J O R K N T L M और क्वेश्चन मार्क। ये एक सीरीज़ चल रही है, एक ये सीरीज़ है, एक ये सीरीज़ है, एक ये सीरीज़ है और एक ये सीरीज़ है, ठीक है। अब पूछ रहा है कि ये एक पेयर बना, ये एक पेयर बना, ये एक पेयर बना, तो अगला पेयर हमारा क्या होगा। अगला पेयर का ऑप्शन आप लोगों को चार दिया रहेगा, इस ऑप्शन में से जो भी आंसर रहेगा वो मुझे देख के क्लिक करना होगा, ठीक है। अब ये कैसे आया, P J O R K N, इसमें हम पेयर नहीं ढूंढते हैं। इस स्टेप का जब क्वेश्चन आएगा उसमें हम सबसे पहला काम करते हैं इस नंबर्स की प्लेस वैल्यू लिख लेते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा कोडिंग डिकोडिंग वगैरह और Alphanumeric series का वीडियो नहीं देखा होगा तो उसे देख लेना, उसमें मैंने बहुत अच्छे से बताया है कि हम नंबर को किस तरीके से याद कर सकते हैं, इनकी रिवर्स वैल्यू हम किस तरीके से याद करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड से क्या रहता है इनका, राइट हैंड साइड से क्या नंबर वैल्यू रहता है, ठीक है। तो आप लोग उसे पहले देख लीजिएगा, उसको देख लेंगे तो आप लोगों को ये बहुत आसानी से समझ आएगा, बहुत अच्छे से आप लोगों से बन जाएगा, ठीक है। तो जैसा पहला है मेरा पी, पी का मैंने प्लेस वैल्यू लिख लिया सिक्सटीन, जे का लिख लिया मैंने टेन, ओ का लिख लिया मैंने फिफ्टीन, ठीक है। आर का मैंने लिखा एटीन, के का लिखा मैंने इलेवन, एन का लिखा मैंने फोर्टीन, टी का लिखा मैंने ट्वेंटी, एल का ट्वेल्व, एम का थर्टीन, ठीक है। अब मैं जब भी देखूंगी इस टाइप की सीरीज़ में, मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं, जब भी हम इस तरीके की सीरीज सॉल्व करते हैं, हम ढूंढते हैं पहले से पहला का, ठीक, दूसरे से दूसरा का और तीसरे से तीसरा का, ये हम ढूंढते हैं, ठीक है। तो मैंने लिखा जैसे सिक्सटीन, सिक्सटीन का मैं ढूंढूंगी एटीन, एटीन से ट्वेंटी, ठीक। सिक्सटीन से एटीन कैसे आया, एटीन से ट्वेंटी कैसे आया, आप लोगों को पता चल रहा होगा, प्लस टू हुआ, तो आगे वाली सीरीज़ में भी क्या हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा। चलो अब हम इसे एक बार क्लियरली लिख लेती हूँ मैं। मैंने बताया P J O R K N T L M है, पहले वाले का मैं पहले से लूँगी, दूसरे वाले का मैं दूसरे से लूँगी और तीसरे वाले का मैं तीसरे से लूँगी, ठीक। पी आर टी का पे और J K L O N M, ठीक है, इससे हम बनाएंगे। सबसे पहला मैं ले लेती हूँ पी का, P J O R K N T L M, अगला मुझे बनाना है यहाँ पे, ठीक है। पी का होता है मेरा सिक्सटीन, आर का होता है एटीन, टी का होता है ट्वेंटी। तो मैं देख सकती हूँ इसमें प्लस टू हो रहा है, इसमें भी प्लस टू हो रहा है, तो आगे भी क्या होगा हमारा, प्लस टू होगा। तो यहाँ पे ट्वेंटी टू हो जाएगा। ट्वेंटी टू किसका होता है, वी का, ठीक है। व्यू से मैंने बताया था ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री, ठीक है। आई होप सो कि आप लोगों को ये सीरीज समझ आ रही होगी। ये आ गया मेरा वी। अगला मेरा क्या है, ये टेन, ये इलेवन, ये ट्वेल्व, मतलब प्लस वन प्लस वन, तो अगला भी क्या हो जाएगा, plus one. Ten, eleven, twelve, thirteen, thirteen किसका होता है, एम का। मन से मैंने याद कराया था, लेमन से, सॉरी लेमन से मैंने याद कराया था, ट्वेल्व और थर्टीन से, ठीक है। और अगला हमारा आता है ओ, ओ की होती है फिफ्टीन, एन की होती है फोर्टीन, एम की होती थर्टीन। फिफ्टीन से आया फोर्टीन, फोर्टीन से आया थर्टीन, मतलब माइनस वन हुआ, इसमें भी माइनस वन हुआ तो अगला भी माइनस वन हो जाएगा। Thirteen minus one twelve, twelve होता है एल का, लेमन से एल ट्वेल्व, एम थर्टीन, ठीक है। तो मुझे क्या मिला, इसका अगला पेयर वी एम एल। तो जहाँ पे भी ऑप्शन पे मेरा वी एम एल रहेगा वही मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। तो चलिए अगला एक और क्वेश्चन मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। यहाँ पे आप वीडियो को पॉज कीजिएगा और इसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। उसके बाद देखिएगा कि आपने जो आंसर निकाला है क्या वो आंसर मेरे आंसर से मैच कर रहा है। अगर कर रहा है मतलब आप बिल्कुल सही जा रहे हैं, ठीक है। चलिए चौथा क्वेश्चन देखते हैं। D M Y, D M Y C P U B S Q और अगला क्वेश्चन मार्क। मैंने लिखा यहाँ पर डी की प्लेस वैल्यू फोर। अब मैं एक साथ नहीं लिखूंगी, मैंने आप लोगों को समझाने के लिए लिखा, हम एग्जाम में एक साथ नहीं लिखेंगे। यहाँ पे पहले फोर लिख लेंगे, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे टू। मुझे समझ आ रहा है माइनस वन माइनस वन, तो अगला भी माइनस वन, ठीक है। चार में से एक गया तीन, तीन में से एक गया दो, दो में से एक गया एक, मतलब क्या आएगा ए, ठीक है। अगला मैं लिखूंगी अब थर्टीन, थर्टीन के बाद सिक्सटीन, सिक्सटीन के बाद नाइनटीन, मतलब थर्टीन और थ्री सिक्सटीन, सिक्सटीन और थ्री नाइनटीन, तो नाइनटीन और थ्री ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू मतलब वी, वी से वी ट्वेंटी टू और डब्ल्यू ट्वेंटी थ्री, तो वी का मुझे मिल गया ट्वेंटी टू। अगला मैं देखूंगी ट्वेंटी फाइव, यू की हुई ट्वेंटी वन, क्यू की हुई सेवनटीन, मतलब ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी वन कैसे आया, जब मैंने माइनस फोर किया। ट्वेंटी वन में से सेवनटीन कैसे आया, जब मैंने माइनस फोर किया। तो सेवनटीन में से जब मैं माइनस फोर करूँगी तो कितना आ जाएगा मेरा थर्टीन। थर्टीन किसका होता है, एम का। थर्टीन किसका होता है, एम का। तो मुझे क्या मिला, ए वी एम, ठीक है। तो चलिए एक बार लिख के मैं आप लोग को और बता देती हूँ, D M Y C P U B S Q और ए वी एम। क्या ए वी एम सही है, चेक करते हैं हम। फोर थ्री टू वन ये आएगा, बिल्कुल सही है। A thirteen sixteen nineteen plus three plus three तो प्लस थ्री ट्वेंटी टू मतलब वी मतलब बिल्कुल सही है। Y twenty five U twenty one Q seventeen minus four minus four तो माइनस फोर मतलब थर्टीन, थर्टीन का एम, लेमन से एल ट्वेल्व एम थर्टीन मतलब ये भी बिल्कुल सही है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ए वी एम। जहाँ पे भी ये लिखा हुआ दिख गया वही हमारा ऑप्शन सही होगा, ठीक है, उसे ही हम क्लिक कर देंगे। ये तो हो गया हमारी दो टाइप की सीरीज़ और ये वन मार्क्स की पूछी जाती है। अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि एग्जाम में फाइव मार्क्स का पूछा जाता है। ये भी पूछा जाता है प्री के एग्जाम में, पीओ में भी आ सकता है, Clerk में भी आ सकता है और दूसरे एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि ये रहा। ये एक सीरीज़ दी हुई है H I C M D E Q O S A J P S R U, ठीक है, एस आर यू ये दिया हुआ है हमें सीरीज़। अब मैं क्या करूँगी, इसमें कहीं पे भी क्वेश्चन मार्क नहीं दिख रहा है, कहीं पे भी ब्लैंक नहीं दिख रहा है, तो इसके आगे आप लोगों को एक क्वेश्चन मिला रहेगा, उसी क्वेश्चन में से हमें क्या लिख क्या करना है वो दिया रहेगा। क्वेश्चन दिया रहेगा, जैसे पहला क्वेश्चन, उसमें हमें ये बताया रहेगा कि हमें इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे फिफ्थ क्वेश्चन के पहले नंबर वाले क्वेश्चन पे, ठीक है। ये रहा पहला क्वेश्चन, क्या लिखा, if the third letter in each of the word is changed to the next letter in English alphabetical series, how many words thus formed have more than two consonant? अगर प्रत्येक शब्द के तीसरे अक्षर को इंग्लिश Alphabetical series क्रम में क्या किया जाता है, उसको उसके अगले लेटर से बदल दिया जाता है। तो ऐसे कितने वर्ड का जो पेयर बनेगा जो क्या रहेगा, जिसमें दो कॉन्सोनेंट से दो व्यंजन से ज़्यादा रहेंगे। तीन का है तो दो से ज़्यादा मतलब तीनों ही व्यंजन होना चाहिए, है ना। तो हम सॉल्व करके देखते हैं। बोल रहा क्या है, जैसे ये बोलने की कोशिश क्या कर रहा है मैं आप लोग को बताती हूँ। Third letter of each word, जैसे एक वर्ड है रन, ठीक है, रन मैंने एक वर्ड ले लिया। क्या बोल रहा है, third letter of each of the word. Third letter क्या रहा, प्रत्येक शब्द का तीसरा, ये एक शब्द है, इसका तीसरा अक्षर क्या है, एन। एन क्या बोल रहा है, इसको इस अल्फ अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में क्या करना है, इसको इसके अगले अक्षर से, अगला अक्षर मतलब प्लस वन, पिछला अक्षर मतलब माइनस वन, ठीक है। इसके बाद अगला अक्षर मतलब इसके बाद क्या आएगा हमारा एम एन ओ, इसे ओ लिख दिया जाता है, ठीक है। बोल रहा है कि रन में एन को हम ओ को लिख देंगे, एन को ओ लिख देंगे, तो आर यू ओ हमें नया मिल गया। क्या बोल रहा है कि ऐसे कितने हैं, जब हम सबको ऐसे ही चेंज कर लेंगे तो इसके बाद हमें ऐसे कितने वर्ड मिलेंगे जिसमें तीनों ही क्या हो, कॉन्सोनेंट हो। दो से ज़्यादा बोल रहा है मतलब तीनों ही कॉन्सोनेंट हो, तो इसमें तो पहले से ही एक यू था। ये आप लोगों की एक ट्रिक है, जहाँ पे ये वॉवेल दिख गया, वॉवेल को तो हमें दूसरे नंबर पे चेंज करना नहीं है, पहले नंबर पे चेंज करना नहीं है, मतलब ये वॉवेल तो एज इट इज़ रहेगा, तो हम उसे हमें चेक करने की ही ज़रूरत नहीं है। हमें पता है रन, रन में हमें तो तीसरे अक्षर को बदलना है, दूसरा तो वैसे ही रहेगा, तो दूसरा तो हमारा क्या है, वॉवेल है, और वॉवेल को तो हमें कुछ करना नहीं है दूसरे और पहले को। तो अगर ये वॉवेल है तो इसे मुझे चेक करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, क्योंकि इसमें दो से ज़्यादा कॉन्सोनेंट तो हो ही नहीं सकते, क्योंकि पहला कॉन्सोनेंट है, दूसरा कॉन्सोनेंट है, तीसरा हो सकता है क्या, नहीं हो सकता है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं हमारे क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या है हमारा, H I C M D E Q O S A J P S R U. अब मैं लूँगी आई एच आई सी को, जैसे मैंने देखा इसमें वॉवेल है तो इसे मुझे चेक करने की ज़रूरत नहीं है। अगला मैंने लिया एम डी ई, इसमें वॉवेल है, इसमें मुझे चेक करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये क्या है, तीसरे नंबर पे, और मुझे तीसरे को ही तो बदलना है। इसको मैं अगर बदल भी लूँगी तो आई तो वैसे ही रहेगा, आई तो आएगा ही ना वॉवेल में, तो इसलिए ये आंसर नहीं होगा हमारा। एम डी ई ले लिया मैंने, तो एम और डी तो वैसे ही रहेंगे, ई को मुझे अगले लेटर से बदलना, मतलब ये हो जाएगा एम डी एफ। इसमें तीनों कॉन्सोनेंट है तो एक ये वर्ड पेयर बन रहा है हमारा, एक ये वर्ड बन रहा है। अगला लेके देखती हूँ मैं क्यू ओ एस, इसमें भी एक वो ओ है बीच में, इसको भी लेने की ज़रूरत नहीं है हमें। तीन मैंने चेक किए जिसमें मुझे सिर्फ एम डी ई वाला ही मिला सही, ई एफ हो गया क्योंकि मेरा, ठीक है। क्यू ओ एस भी नहीं हुआ, ओ है बीच में, ए जे पी भी नहीं होगा, ए जे पी क्यों नहीं होगा, ए, ए स्टार्टिंग पे ये भी चेंज नहीं होगा, तो एक वोवेल तो आ ही गया, तो तीनों कॉन्सोनेंट नहीं हो सकते, तो ये भी हमारा नहीं होगा, ठीक है।
अब मैंने लिया एस आर यू, ये और यू एज इट इज़ रहेंगे, यू को मुझे चेंज करना है, एस और आर एज इट इज़ है, यू को मुझे चेंज करना है, यू का हो जाएगा वी, मतलब ये भी तीनों कॉन्सोनेंट है, दो से ज़्यादा कॉन्सोनेंट है, मतलब तीसरा भी कॉन्सोनेंट है। तो मुझे ऐसे कितने पेयर मिल रहे हैं, एक एम डी ई का मिल रहा है जिसमें क्या हो गया मेरा ई एफ बन गया, तो एम डी एफ बना एक, एक मेरा एस आर यू है जिसमें यू क्या बन गया मेरा वी, जिसमें एस आर वी, ठीक है, दो पेयर मुझे बन रहा है, इसमें दो वर्ड मुझे मिल रहे हैं। तो जहाँ पे भी ऑप्शन पे मेरा लिखा रहा कितने वर्ड्स बन रहे हैं ऐसे पूछ रहा है, कहीं पे ऑप्शन पे वन लिखेगा, कहीं पे टू लिखेगा, कहीं पे ज़ीरो, कहीं पे फोर, कहीं पे फाइव, कुछ भी लिखा रहेगा। तो जहाँ मेरा दो रहेगा उसी ऑप्शन को मैं क्लिक कर दूँगी और वही मेरा आंसर होगा, ठीक है। तो चलिए इसमें मैंने आप लोगों को एक ट्रिक बताई जिसमें कि पहले और दूसरे को मुझे चेक करने की ज़रूरत नहीं है। पहले पे अगर मुझे वॉवेल दिख गया तो मुझे उसे लेना ही नहीं है, तो मेरा इसमें टाइम वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं होगा। मैं इसको ज़बरदस्ती लिख के नहीं बैठूंगी, एम आई डी नहीं बन रहा है तो गलत करो, ये नहीं। मैंने जहाँ आई देखा मुझे इसको लेना ही नहीं है, ये बनेगा ही नहीं। अगला मैंने देखा मुझे एम डी ई ई को चेंज करना है, ऐसे भी लिखने की ज़रूरत नहीं। हम कैसे करेंगे, एम डी ई दिखा मुझे क्वेश्चन में ही देख लेना, मुझे इसको लिखने की ज़रूरत नहीं। मैंने क्वेश्चन में देख लिया, दो कॉन्सोनेंट है, ई का बदलूंगी मैं एफ, मतलब एक बन रहा है तो बाजू में एक लिख लूँगी। फिर मैंने देखा क्यू ओ एस ओ दिख रहा है, इसको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। ए जे पी ए दिख रहा है, चेक करने की ज़रूरत नहीं है। S R U, S R है, यू को चेंज करूँगी वी, मतलब ये भी मिल रहा है एक, एक और एक कितना हो गया मेरा दो, मतलब दो वाला क्या हो जाएगा मेरा आंसर हो जाएगा। मुझे इतना लिख के टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग इसे अभी से अपनी हैबिट में ले लीजिए ताकि आगे एग्जाम में जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे एग्जाम में तो हमें इसमें दिक्कत ना जाए, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। If in each of the words all the letters are arrange in reverse English alphabet, क्या बोल रहा है ये, यदि प्रत्येक शब्द में ऑल द लेटर्स सभी अक्षरों को अरेंज किया जाता है रिवर्स इंग्लिश अल्फ़ाबेट में, प्रत्येक शब्द में बोल रहा है ना, याद ध्यान रखना प्रत्येक शब्द में, जैसे इसे भी मैंने ले लिया आर यू एन रन, ठीक है, प्रत्येक शब्द में सभी अक्षरों को क्या करना है इंग्लिश Alphabetical series में रिवर्स में करना है मुझे। रिवर्स कैसा होगा, ये तो हो गया हमारा सिंपल रिवर्स, मतलब वापस मुझे जेड से स्टार्ट करना है। कॉमन रहता है हमारा ए से जेड हम जाते हैं, बट रिवर्स हो गया मतलब हमें जेड से जाना है ए तक का। तो जेड से English alpha reverse English alphabet में हमें अरेंज करना है इसको, मतलब जो सबसे बड़ा रहेगा वो क्या आएगा, सबसे पहला आएगा। इससे हमें क्या पता चला, रिवर्स इंग्लिश अल्फ़ाबेट जहाँ पे लिखा रहेगा वहाँ पे हमें उसे डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब घटते क्रम में, ठीक है, घटते क्रम में मुझे इसे अरेंज करना है। मैं क्या करूँगी, क्वेश्चन पढ़ लेते हैं पहले, फिर बताते हैं हम। Within the word in if in each of the words all the letters are arranged in reverse English alphabet within the word, in words को ही अरेंज करना है, ठीक है, वर्ड्स के अंदर पे। How many words will end with a vowel. मैंने इसको अरेंज कर दिया तो ऐसे कितने शब्द बनेंगे जिनके लास्ट पे क्या आएगा, वॉवेल आएगा। तो अरेंज करूँगी, यू सबसे पहले आएगा, इसका 18, इसका 21, इसका 14, तो यू आर एन, तो लास्ट में वॉवेल आया नहीं, ठीक है। तो मुझे अब इसको मैं जब क्वेश्चन सॉल्व करूँगी तो एच आई सी लिखा है, एक तो हम जो इस वीडियो को नहीं देखा रहेगा वो कैसे सॉल्व करेगा, सबसे पहले लिखेगा भाई, सबसे पहले इन लोग को क्या करेगा वो ऐसे क्वेश्चन को उतारेगा, उसके बाद क्या करेगा इसको जमाएगा, पहले आई आएगा भाई 9 है क्योंकि इसका, फिर ये 8, फिर ये 3 आई एच सी लिखेगा, फिर लिखेगा एम ई डी लिखेगा, फिर लिखेगा एस क्यू ओ लिखेगा, फिर चेक करेगा लास्ट में वॉवेल है क्या, लास्ट में वॉवेल है क्या, लास्ट में वॉवेल है क्या, एक मिला तो उसे कर देगा हाँ ये मिला। बट हम इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं आप लोगों को इसमें एक ट्रिक बताऊंगी जिससे कि आप लोगों को इतना कुछ लिखने का, इतना दिमाग लगाने का, इतना टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। तो हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे, मैंने बोला डिसेंडिंग ऑर्डर में होना चाहिए, रन है डिसेंडिंग ऑर्डर में मेरा होना चाहिए, यू आर एन आएगा। तो मुझे इससे क्या पता चल रहा है, 14, मतलब जो सबसे छोटा है वो मेरा लास्ट में आएगा, सबसे छोटा वैल्यू मेरा लास्ट में आएगा और वही मेरा वॉवेल होना चाहिए। सब क्या बोल रहा है, how many words will end with vowel, कितने ऐसे शब्द हैं जो क्या है एक स्वर से ख़त्म होंगे। तो सबसे लास्ट में कौन सा आएगा, सबसे छोटा आएगा। तो मुझे बस हर वर्ड में चेक कर लेना है कि जो सबसे छोटा लेटर है वो कहीं वॉवेल, वो कहीं वॉवेल तो नहीं, वॉवेल हुआ तो मेरा आंसर वो होगा। मुझे ये ट्रिक से पता चल गया। तो मैं कैसे चेक करूँगी, मैंने लिखा एच आई सी, ये मुझे एग्ज़ाम में लिखना नहीं है, मैं डायरेक्ट देखूँगी, मैं यहाँ पे समझा रही हूँ बोल के मैं इसे लिख रही हूँ, ठीक है। Q O S A J P S R U. अब मुझे इसमें सबसे छोटा देखना है, सी है, सी वॉवेल है क्या, नहीं होगा ये आंसर। इसमें सबसे छोटा क्या है, डी वॉवेल है क्या, नहीं होगा ये आंसर। इसमें सबसे छोटा क्या है, ओ, ओ वॉवेल है, मतलब ये होगा। ए जे पी में सबसे छोटा ए है, मतलब ये हो गया। एस आर यू में सबसे छोटा क्या है, आर है, मतलब ये नहीं होगा। मतलब मुझे ऐसे कितने पेयर मिले, एक और ये दो। ये हमारी रही आज की ट्रिक, ठीक है। एच आई सी मुझे देख लिया मैंने, सी है, सी नहीं आएगा लास्ट में। ये मुझे और क्वेश्चन से ही दिख जाएगा कि यहाँ पे लिखा है एच आई सी, तो मतलब सी सबसे छोटा है तो नहीं आएगा। एम डी ई, इसमें डी सबसे छोटा है नहीं आएगा। क्यू ओ एस, ओ सबसे छोटा है आएगा। ए जी पी, ए सबसे छोटा है आएगा। एस आर यू, आर सबसे छोटा है नहीं आएगा, ठीक। मतलब दो ऐसे मिले तो जहाँ पे भी ऑप्शन पे दो लिखा रहेगा वही मेरा आंसर हो जाएगा। इस ट्रिक से आई होप सो कि आप लोगों को समझ आएगा और आप इसे एग्जाम में बहुत कम टाइम पे इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। क्या लिखा है अगला question, if the given words are arrange in the orders as they would appear in English dictionary From right to left which of the following will be fourth from the right. क्या बोल रहा है, अगर दिए गए शब्द को हम अरेंज करते हैं, किस ऑर्डर में अरेंज करना है हमें, उसी क्रम में अरेंज करना है जिस क्रम में वो इंग्लिश Alphabetical series में अरेंज होते हैं, वो भी राइट से लेफ्ट की तरफ, ठीक है। Which of the following will be fourth from the right, मतलब ये बोल रहा है जैसे ये ऐसे पांच दिए गए हैं तो हमें इसमें वर्ड्स को अरेंज करना है, लेटर्स को नहीं, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है if the given words are arrange, letter को अरेंज नहीं करना, वर्ड्स को अरेंज करना है, ठीक है। जब हम, जब भी हम Alphabetical series पढ़ते हैं उसमें हमें वर्ड और लेटर इन दो शब्द पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना होता है, इस क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो जाती है। अगर वर्ड को अरेंज करने बोला तब हम वर्ड को करेंगे, लेटर को अरेंज करने बोला तब हम लेटर को करेंगे, ठीक है। इसमें कहा है हमें वर्ड को अरेंज करना है, वो भी कैसे, right to left. English alphabetical series में राइट टू लेफ्ट, मैंने क्या बताया था, राइट टू लेफ्ट बोलो, राइट टू लेफ्ट बोलो, या तो डिसेंडिंग ऑर्डर बोलो या तो रिवर्स Alphabetical series बोलो, तीनों का मतलब क्या होता है, सेम होता है। तीनों का मतलब क्या रहेगा हमारा, सेम रहेगा। राइट टू लेफ्ट इधर से, ठीक, डिसेंडिंग ऑर्डर इधर से, रिवर्स वैल्यू इधर से, ठीक है। तीनों का मतलब क्या हमारा, सेम है। तीनों में ही हमें घटते क्रम में लिखना है, पहले बड़ा वैल्यू आएगा, उसके बाद छोटा वैल्यू आएगा, ठीक है। लेटर बोलेगा तो हम लेटर को अरेंज कर देंगे, वर्ड बोलेगा तो हम वर्ड को अरेंज कर देंगे। इसमें हमारा वर्ड बोला है, मतलब इसमें कहा गया है H I S M sorry H I C M D E Q O S A J P S R U, मुझे ऐसे अरेंज करना है। तो अब मैं क्या करूँगी, सबसे पहले मैं इन लोग को देख लूँगी, ठीक, सारे वर्ड्स को मैं देख लूँगी। अब मुझे देखना है सब, मुझे डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है, रिवर्स ऑर्डर में करना है, राइट टू लेफ्ट करना है, मतलब सबसे बड़ा जो वैल्यू आएगा वो सबसे पहले आ जाएगा, ठीक है। पहले पहले वर्ड्स को मुझे, पहले पहले लेटर को मुझे देखना है कि इन लोगों में, क्योंकि मुझे वर्ड्स को करना है, लेटर को नहीं करना है कि इनके लेटर लेटर को कर देना, मुझे वैसा नहीं करना। मुझे क्या बोला है, if the given words are arrange, ठीक है, यदि दिए गए शब्दों को अरेंज करना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या आएगा मेरा, एस वाला आ जाएगा, ठीक है भाई। उसके बाद क्या आ जाएगा मेरा, क्यू आ जाएगा, ठीक है भाई। उसके बाद एम आ जाएगा, उसके बाद एच आएगा, उसके बाद ए आएगा, S Q M H A आएगा, ठीक है। मैंने लिख लिया, एस वाला पहले आएगा, फिर क्यू, फिर एम, फिर एच, फिर ए। अब क्या बोल रहा है, अब मुझे सबको लिखने की ज़रूरत नहीं है कि मैं इसे अब अरेंज करते बैठे रहूँ। इसमें हमें अरेंज नहीं करना, इसमें हमें डायरेक्ट हम शॉर्ट ट्रिक से बनाएंगे। जैसे मैंने लिखा, मैं क्या करूँगी, जो इस वीडियो को नहीं देखा रहेगा वो पूरा लिखने बैठ जाएगा। एस है, एस के बाद क्या आएगा आर, आर के बाद क्या आएगा यू, फिर क्यू का लिखेंगे, क्यू के बाद ओ, ओ के बाद एस, एम के बाद लिखेगा डी, फिर ई, एच के बाद आई, फिर सी, ए के बाद जे, फिर पी। मुझे ये नहीं करना है, मुझे क्या करना है, पूरा वर्ड को नहीं लिखना है। मुझे क्या करना है, मैंने देख लिया क्या लिखा है, S Q M H A आया। क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है मुझे, which of the following will be fourth from right. Right side से चौथे नंबर पे कौन सा आएगा। मैंने लिखा S Q M H A, right side से चौथे नंबर पे, राइट साइड ये है मेरा एक दो तीन चार, चौथे नंबर पे क्या आया क्यू। जहाँ पे मैंने क्यू देखा वही मेरा क्या हो जाएगा, आंसर हो गया। और क्यू वाला वर्ड क्या है, यू एस, ठीक है, वही मेरा आंसर हो जाएगा। तो मुझे सबको लिख के टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि एग्ज़ाम में एक एक सेकेंड बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। कई बार ऐसा होता है एग्ज़ाम में कि हम क्वेश्चन सॉल्व कर लिए रहते हैं, हमारे पास दो सेकंड बचे रहते हैं, हम उसे टिक नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो ये एक एक सेकंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, तो इसे आप लोग ध्यान दीजिएगा और हर वो कोशिश कीजिएगा जिससे कि आप लोग का टाइम बच सके। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। How many letters are there in the English alphabetical series between the second letter of the last word from the left and third letter of the fourth word from the right. Hindi में भी देख लीजिएगा आप लोग क्वेश्चन क्या लिखा है, क्या बोल रहा है कि ऐसे कितने अक्षर हैं यहाँ पर इंग्लिश Alphabetical series में जिनके बीच क्या होता है, second letter of the last word from the left. हम इस तरीके को क्वेश्चन में पीछे से लेते हुए चलते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर मैं सामने से लेते हुए चलूँ तो क्या बोला, second letter last word left, second letter last word left. तो मुझे क्या करूँगी, मैं लेफ्ट से जाऊँगी, लास्ट लेटर की तरफ जाऊँगी और सेकंड वर्ड की तरफ। मैं इसमें से कैसे चलूँगी, पीछे से आते हुए चलूँगी सामने की तरफ। मेरा लास्ट लेटर क्या है, लेफ्ट साइड से लेना है, मतलब मुझे इधर से लेना है। लेफ्ट साइड से मेरा लास्ट लेटर क्या है, एस आर यू वर्ड है लास्ट साइड, लेफ्ट साइड से लास्ट वर्ड जो मेरा एस आर यू है उसका सेकेंड लेटर क्या है मेरा, आर। मैंने लिख लिया आर। ये मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, आर को सिर्फ लिखना है मुझे। ऐसे लेफ्ट साइड से लास्ट वर्ड का सेकेंड लेटर, ऐसे ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है। मैं डायरेक्ट ये क्वेश्चन में देख लूँगी क्या लिखा है मेरा, लेफ्ट साइड से last letter S R U, उसका सेकेंड लेटर आर। और क्या बोला है, third letter of the fourth word from the right. फिर मैं पीछे से चलती हूँ, क्या बोल रहा है, राइट, राइट साइड से मैं इधर से जाऊँगी, क्या बोला है, फोर्थ वर्ड मतलब एम डी ई, उसका क्या बोला है, थर्ड लेटर मतलब ई।
आर मिला, इसका ई मिला। इसको मुझे डायरेक्ट लिखना है एग्ज़ाम में, मुझे वर्ड लिख के ऐसे ऐसे करके एस आर यू ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं डायरेक्ट आर और ई लिख लूँगी। अब क्या पूछा है, इनके बीच कितने लेटर हैं जो इंग्लिश Alphabetical series में आते हैं, ठीक है। अब मैंने आप लोगों को इसके पहले वाले वीडियो में सिखा रखा है कि किस तरीके से हम इनके बीच की वैल्यू निकालते हैं। आर का आया मेरा एटीन, ई का आया मेरा फाइव, इन दोनों का ये क्या हो गया, नंबर वैल्यू हो गया। क्यू आर कोड सेवनटीन एटीन से आ गया एटीन और ईजोटी से आ गया मेरा ये फाइव, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इनके बीच का निकालना है तो माइनस कर दूंगी मैं, तो अठारह में से पाँच गया तेरह। अब मैंने बताया था कि जितनी भी वैल्यू निकलेगी बस उससे मुझे माइनस वन करके वो लिख देना है। आर की वैल्यू एटीन, ई की वैल्यू फाइव, तेरह में से एक गया तो बारह। इनके बीच ऐसे कितने लेटर हैं जो आते हैं, मतलब बारह लेटर आते हैं। ई से जैसे मैं देख लूँ F G H I J K L M N O P Q, कितने लेटर हुए, तीन, तीन छः, तीन तीन नौ, तीन चौ बारह, बारह लेटर मेरे हुए। तो मैंने ट्रिक से कैसे निकाला, अट्ठारह में से पाँच गया तेरह, तेरह में से एक गया बारह, मतलब मेरा आंसर क्या हो जाएगा बारह, ठीक है। चलिए चलते हैं अब हमारे लास्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है if in each of the given words each of the consonant is change to the next letter. बोल रहा है, hindi में भी आप क्वेश्चन देख सकते हैं, बोल रहा है क्या है कि दिए गए शब्दों में अगर प्रत्येक व्यंजन को कॉन्सोनेंट को क्या कर दिया जाए, अगले लेटर से बदल दिया जाए, मतलब जैसे बी है तो उसे मैं सी लिख दूंगी, सी है तो उसे मैं डी लिख दूंगी, मतलब कॉन्सोनेंट को अगले लेटर से बदल दिया जाए, मतलब एक ऐड कर दूंगी। और क्या बोल रहा है, ईच वॉवेल, स्वर को क्या किया है, वॉवेल को change to change to the previous letter, मतलब माइनस वन। जैसे ए है, अब ए का प्रीवियस, ए के पहले तो मैडम कुछ नहीं आता, ऐसा नहीं होगा। ए के पहले क्या आता है, मैंने बताया था सीरीज जेड पे ख़त्म होकर वापस से ए से शुरू हो जाती है, तो ए के पहले जेड आता है तो जेड हो जाएगा, ई के पहले डी आता है तो डी हो जाएगा, ठीक है। कॉन्सोनेंट में मुझे प्लस वन करना है, वॉवेल में मुझे माइनस वन करना है। और क्या बोल रहा है, in how many words thus formed will this be no vowel. अब मैं कैसे चेक करूँगी इसे, अब मैं पूरा लिख के नहीं चलूँगी कि एच आई सी लिखा है तो मैं कॉन्सोनेंट में ए वन ऐड कर दूँ, वॉवेल में वन माइनस कर दूँ, कॉन्सोनेंट में फिर वन ऐड कर दूँ, इससे मेरा बहुत ज़्यादा टाइम क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। तो मैं कैसे करूँगी, डायरेक्ट मैं चेक करूँगी how many words is formed will be no vowel. तो अब देखना एच आई सी लिखा हुआ है, मैं आप लोगों को इसमें समझा देती हूँ कि हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। मुझे वॉवेल नहीं चाहिए, मुझे कॉन्सोनेंट में प्लस वन करना है, वॉवेल में माइनस वन करना है। वॉवेल को तो मुझे चेक करने की ही ज़रूरत नहीं है। क्यों चेक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वॉवेल तो चेंज हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। और कोई भी वॉवेल ऐसा नहीं है जिसके आसपास क्या हो, वॉवेल हो, माइनस वन या प्लस वन करूँ तो वॉवेल हो, ठीक है। कोई भी स्वर ऐसा नहीं है, ए ई आई ओ यू होते हैं तो ये सब बहुत दूर दूर हैं, तो इसमें कोई भी मुझे ऐसा स्वर नहीं मिलेगा जिसके आसपास कोई स्वर हो, ठीक है। प्लस वन या माइनस वन पे मुझे वॉवेल को तो चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है? वॉवेल में मैं माइनस वन करूँगी तो डेफिनेटली कॉन्सोनेंट ही आएगा, ठीक है। तो मुझे वॉवेल को चेक करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं क्या करूँगी, बस मैं कॉन्सोनेंट के चेक करती जाऊँगी, कॉन्सोनेंट में प्लस वन करती जाऊँगी और जो, जो वॉवेल नहीं होगा उतने वर्ड मेरे क्या होंगे, आंसर होंगे। मैंने लिखा एच आई सी, मुझे वॉवेल चेक करने की ज़रूरत नहीं है, मैं कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट को चेक करते जाऊँगी, ठीक है, क्योंकि वॉवेल को बदल दूँगी तो वो कॉन्सोनेंट ही हो जाएगा, है ना। तो इसको तो मुझे चेक करने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी कॉन्सोनेंट आ गया। अब मुझे सी को करना है तो कॉन्सोनेंट में क्या करना है, मुझे प्लस वन करना है, तो क्या आ जाएगा सी का डी एच आई, मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया। अगला क्या आया मेरा एम डी ई, ई को मुझे चेक करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ई में माइनस वन करूँगी तो सेम आएगा, कॉन्सोनेंट पे मुझे प्लस वन करना है, डी ई ये भी वॉवेल आ गया, मतलब ये भी नहीं होगा क्योंकि मुझे ऐसा वर्ड चाहिए जिसमें कोई भी वॉवेल नहीं हो, ठीक है। अगला ले ली हूँ क्यू ओ एस, ओ को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है और कॉन्सोनेंट में प्लस वन करना है, एस टी क्यू आर, इसमें क्या है, एक भी वॉवेल नहीं है, वॉवेल चेंज हो गया आ जाएगा, ओ मतलब एन आ जाएगा ये, मतलब एक भी इसमें, ये एक ऐसा वर्ड मिल गया जिसमें एक भी वॉवेल नहीं है, तो एक मिला हमें क्यू ओ एस। अगला देखते हैं हम ए जे पी, ए को चेक करने की ज़रूरत नहीं है, जे, जे दस होता है, इलेवन आ गया, के पी क्यू, ठीक है, इसमें भी एक भी वॉवेल नहीं है, मतलब क्या आ गया, ए जे पी और क्यू ओ एस मिल गया मुझे। अगला क्या है, एस आर यू, यू भी चेंज हो जाएगा, एस टी आर एस, इसमें भी वोवेल नहीं है, मतलब मुझे ऐसे कितने मिले, Q O S, A J P, S R U, ये तीनों में मुझे एक भी वोवेल नहीं मिले, यही मेरा क्या होगा, आंसर होगा। और वोवेल नहीं मिले, कैसे वोवेल नहीं मिले, जब मैंने इनको चेंज कर दिया, ठीक है, तो मुझे ऐसे तीन लेटर मिले। तो हम ये भी एक तरीके की ट्रिक है कि हमें वोवेल को चेक नहीं करना है, क्योंकि वोवेल चेक करके हमारा वो जो वोवेल को हम चेंज करेंगे उसके बाद हमारा वोवेल चेंज होके क्या आ जाएगा, कॉन्सोनेंट, ठीक है। तो हमें वोवेल को चेक करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी क्योंकि पूछ रहा है कि इसमें एक भी वोवेल ना हो, ठीक है। I hope so कि ये क्लास आप लोगों को समझ आई होगी। अगर समझ आई है तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, उनको बता दीजिएगा कि इंग्लिश एक Reasoning की एक नई क्लास चालू हो चुकी है। तो ठीक है, चलिए वीडियो को एंड अप करते हैं। I hope so कि आप लोगों को सब कुछ समझ आ गया होगा। अब हम अगली पार्ट सीरीज़ हमारी चालू करेंगे Alphanumeric series की, जिसमें मैं आप लोगों को Number series पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो चलिए वीडियो को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing, thank you and.